Gobhi ke parathe तो आपने बहुत बार खाए भी होंगे और बनाए भी होंगे, पर आज मैं गोभी के पराठे की एक ऐसी रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि इस तरीके से अनाड़ी से अनाड़ी भी गोभी का पराठा बहुत आसानी से बना लेगा और बनाने में आसान और खाने में बहुत ही मज़ेदार होगा ये पराठा। जी हाँ फ्रेंड्स, citykitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज बिल्कुल नई रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आपने इससे पहले बिना घिसे गोभी के पराठे की हमारी रेसिपी को बहुत ज़्यादा पसंद किया है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज बिल्कुल नया तरीका, उससे भी बढ़िया तरीका बताने वाली हूँ, तो रेसिपी को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना ध्यान से। तो सबसे पहले हमें चाहिए एक गोभी। गोभी को आपने पाँच मिनट नमक वाले पानी में भिगो के रख लेना है। इससे अगर गोभी में कीड़े भी होते हैं तो वो निकल जाते हैं। और इसके बाद पानी छिटक कर गोभी को साफ कर लेना है और चाकू से रफली चॉप कर देना। जी हाँ, आज भी हम कद्दूकस नहीं करेंगे। इसी तरह से सब्जियों का जो ये चॉपर आता है, इसके अंदर हम ये कटी हुई गोभी को डाल देंगे। और इसके साथ ही हम क्या करेंगे, इसमें कुछ और इंग्रेडिएंट्स डालेंगे, जैसे कि लहसुन आठ दस कली अपने स्वाद के अनुसार, एक छोटा अदरक का टुकड़ा और साथ में तीन चार हरी मिर्च काट के डाल देंगे। और इसके साथ ही हम यहाँ पर हरा धनिया भी डाल देंगे। तो सारी चीज़ों को हम एक साथ यहाँ चॉप कर लेंगे, इससे बहुत सारा समय हमारा बच जाएगा। जो जिन चीज़ों को हमें अलग से काटना पड़ता है वो अब अलग से काटने की ज़रूरत नहीं, सारी चीज़ें एक साथ चॉपर में चॉप हो जाएंगी। चॉपर अभी पूरी तरह फुल हो चुका है, तो थोड़ा सा इसको हम खाली कर लेते हैं। हल्का सा मैंने चॉपर को चला लिया है जिससे कि गोभी थोड़ी चॉप हो जाएगी। और ये देखिए अब थोड़ी जगह बन गई है, यहाँ मैं एक प्याज भी काट के डाल देती हूँ क्योंकि अभी हमने प्याज नहीं डाली थी। और अब प्याज भी काट के डाल देंगे। अब हमारे पास अदरक, लहसुन, धनिया, मिर्च, प्याज सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं। अब सारी चीज़ों को हम एक साथ चॉप कर लेंगे। एक मिनट के अंदर अंदर ये सारी चीज़ें चॉप हो गई। देखिए बहुत बढ़िया, एकदम स्वाद आने वाला है गजब का। और अब सबसे आसान बात, यहाँ पर आपको ये गोभी का पानी भी निकालने की ज़रूरत नहीं है। कई लोगों ने पिछली बार सवाल उठाया था कि इस तरह तो गोभी कच्ची रह जाती है, तो आपकी ये शंका भी आज दूर किए देते हैं। हम इस बार गोभी का पानी नहीं निकालेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें हमने डाली हैं। इसको हम क्या करेंगे, सिंपल एक कढ़ाई में थोड़ा सा एक मिनट के लिए पका लेंगे। तो हल्का सा तेल डाल दिया है और इसमें हमने ज़ीरा डाल दिया है। ज़ीरा भूनने के बाद अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा और कुटा हुआ धनिया भी डाल देंगे। इसको चला फिरा कर जो ये चीज़ हमने गोभी के साथ सारी चॉप की है, गोभी इसके अंदर डाल देंगे और इसको चला फिरा लेंगे। है ना कितना आसान तरीका। अब थोड़ा सा गरम मसाला डाल दें और नमक डाल दें स्वाद के अनुसार।
और इसको आपने चला फिरा कर बस कुछ देर के लिए पका लेना है। एक मिनट से भी कम समय में ये पक के तैयार हो जाएगा। स्वाद बढ़ाने के लिए यहाँ एक चम्मच हमने डाल दिया है अचार। कोई भी अचार, मिर्च का अचार हो, आम का अचार हो, आपके घर में वो अचार डाल दें। अचार को बस अच्छे से मैश कर लेना हाथ से, फिर आप इसमें डाल दें। और ये देखिए बस गोभी का मिश्रण हो गया तैयार। गैस को कर दे बंद, इसे ठंडा होने रख दें। अब आटा गूंद लीजिए। आटा लेना है हमको, जितना भी आपको आटा गूंदना है उस आटे में आपने एक चम्मच अजवाइन डाल देनी है और नमक स्वाद के अनुसार। साथ में आप इसके अंदर घी या तेल डाल दें, इससे आपके पराठे बहुत ही खस्ता बनते हैं। और ये देखिए, अगर आपने जल्दी में सुबह नाश्ते में पराठे बनाने हैं तो आटा आप गुनगुने पानी से गूंदें, इससे आटा आपका बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते जाएं, आटा गूंदते जाएं। भाई जब तक ये आटा गूंद रहे हैं एक काम तो कर लीजिए। अगर आज की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। और ये देखिए इस तरीके से हमने हमारा आटा गूंद के तैयार कर लिया। आटा आपने बिल्कुल रोटी की तरह नरम लगाना है। कुछ लोगों को गलतफहमी होती कि आटा टाइट लगाना है, बिल्कुल नहीं, आटा सॉफ्ट लगाएं। टाइम है तो इसे पाँच से दस मिनट के लिए रख दें, अदरवाइज आप ऐसे ही तुरंत के तुरंत पराठे बना सकते हैं। ये देखिए अब हमने रोटी के साइज़ की ही इसके पेड़े बना लेने हैं, न बहुत बड़े न बहुत छोटे। जैसे आप फुलके बनाते हैं ना, फुलके के साइज़ के आपने पेड़े बना के तैयार कर लेने हैं। और उसी तरह से जैसे हम रोटी बेलते हैं, रोटी बेल लेनी है बारी बारी से। ये देखिए आज मैं ऐसा तरीका बता रही हूँ कि जो लोग कहते हैं ना पराठे फट जाते हैं, उनसे बनाए नहीं जाते, इस तरीके से आपके पराठे कभी ज़िंदगी में नहीं फटेंगे और आपके घर के बच्चे भी बना लेंगे। बस आपने क्या करना है, सिंपल इस तरह से पहले रोटियां बना लेनी है। अगर आप चाहें तो इकट्ठी बना लें या साथ के साथ बनाते जाएं। तो मैं आपको बता रही हूँ, सबसे पहले हमने ये एक रोटी बेल ली है, ये देखिए है ना चपाती की साइज़ की। इसी तरीके से आपने एक और चपाती बेल के तैयार कर लेनी है। और जब ये हमारी चपाती बेल के तैयार हो जाए, जब आप चार छः चपाती बेल लें, तब आपने क्या करना है मैं बताती हूँ, जिससे कि आपका पराठा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। और ये देखिए हमारी चपाती तो बेल के तैयार हो चुकी है। अब आपके घर में क्या है, कि कोई भी कांटेदार यानी जिसके शार्प एजेस होते हैं ना किनारी, ऐसी कटोरी लेनी है जिस भी साइज़ के आपने पराठे बनाने हैं। तो मेरे पास ये इस टाइप का एक कटोरा है जिसके किनारे बहुत शार्प हैं, वो लिया, उसके ऊपर एक रोटी को रख दिया है और अब इसके अंदर दो चम्मच फिलिंग हम रख देंगे। ये देखिए एकदम फिलिंग आप देख सकते हैं कितनी भुरभुरी है, एकदम सूखी है, ज़रा भी चिपचिपी नहीं है। और इसको फैला के इसके ऊपर एक और रोटी आप डाल दीजिए और इस तरह से किनारों को दबाते हुए आपने एक्स्ट्रा आटा निकाल देना है। है ना कितना आसान तरीका, ज़बरदस्त। ना आपको इसमें गोभी भर के बेलने की ज़रूरत है, ना ही आपका पराठा फटेगा। और साइज़ आप अपने हिसाब से घर में जिस भी साइज़ का आपका बड़ा बड़े साइज़ का कटोरा हो वो ले लें, या फिर इसको थोड़ा सा और बढ़ाना चाहें तो हल्का सा इसको दबाकर बढ़ा सकते हैं, बेलन भी चला सकते हैं, या इतने ही बड़े साइज़ के पराठे बना लें, मर्ज़ी आपकी है। एक और भर के देख लेते हैं। देखिए इस तरीके से क्या होता है, आप बहुत सारा मिश्रण इसके अंदर भर सकते हैं क्योंकि फटने का तो डर है ही नहीं। तो बहुत ज़बरदस्त लगता है खाने में। और चाहे तो इस गोभी के मिश्रण को ऐसे भी खा सकते हैं, एक तरह से आपकी सूखी गोभी की भुर्जी तैयार हो गई। ये सब्ज़ी भी बहुत टेस्टी है। और ये देखिए इस तरीके से आपने वन बाय वन सभी तैयार करके तवा गरम करना है और गरम तवे पर सेंक लेना है, जैसे कोई भी पराठा सेकते हैं। है ना कितना आसान तरीका, ना ये फटेगा, ना ही आपकी गोभी इसकी बाहर निकलेगी और ना ही आपके हाथ गंदे होंगे, ना ही तवा गंदा होगा। बहुत आसानी से। अब आप चाहे तो रिफाइंड तेल में बनाएं, चाहे तो घी में बनाएं, चाहे तो मक्खन में बनाएं। तो सबसे पहले मैं यहाँ एक रिफाइंड ऑयल में बना के दिखा रही हूँ। देखिए ये पराठे फूल जाते हैं, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से एकदम भरे भरे होते हैं। एक पराठा और बना लेते हैं, इसे हम बनाएंगे देसी घी में। भाई अगर ये पराठा आपको पसंद आया हो तो इस बात पे एक वीडियो को लाइक तो ज़रूर कर दें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आए, अगर नहीं पसंद आए तो भी आप मुझे ज़रूर बताना। और ये देखिए इसको हमने देसी घी में सेंक लिया, आप देख सकते हैं कितना फूला फूला क्रिस्पी सा पराठा आपका बन गया है। आप इसके एजेस को भी सेंक सकते हैं, अगर आपको लगे किनारे कच्चे हैं तो इस तरह से घुमा घुमा कर आप इसके किनारे भी सेंक लें और दोनों तरफ से एकदम उलटते पुलटते हुए क्रिस्पी करारा पराठा आपने बना लेना है। तो आप इसको बच्चों के टिफ़िन में दें, हस्बैंड के टिफ़िन में दें, सुबह के नाश्ते में खाएं, जैसे चाहें खाएं। साथ में हरी चटनी और अचार और दही का रायता हो तो क्या ही मज़े आ जाएंगे। ये देखिए मैं दिखाती हूँ अंदर से फीलिंग क्या ज़बरदस्त है। ये पराठा देख के जितना मज़ेदार है, खाने में उतना ही टेस्टी है। आइए चलिए देखते हैं फीलिंग कैसी रही है इसके अंदर। वाओ, आ गया ना मुंह में पानी। एकदम चारों तरफ बराबर से इसकी गोभी लगी है और मैं दिखाती हूँ एकदम भुरभुरी है ये।
जैसे और आप कोई पराठे बनाते हैं तो लगता है चिपक गए हैं, गोभी रोटी फट गई है, देखा कहीं से भी फटी नहीं है, है ना कितना अनोखा और आसान तरीका। तो आप इस तरीके को ज़रूर ट्राई करना। उम्मीद करती हूँ इस बार गोभी के पराठे को बनाने को लेकर आपकी जो भी समस्या अब तक रही हैं वो सब दूर हो गई होंगी। और ये देखिए, इसको हरी चटनी के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार है। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली रेसिपी में। Bye bye.